कि किसानओं का वीडियो मों स्योग थार पिसान बैइ अब दूसरे का टाइम आ चुका है मई चल रहा है और कुछ किसान बैइ दूसरा स्परे कर भी रहे तो आप अपने गन्ने के फसल में आप किसी भी फसल में दूसरा सब्सक्राइब करें हम इस पर बात करेंगे पहला तो आप दूसरा स्प्रेय कर ले हैं तो अपने खेत में नमी बढ़ा आप उसमें पाणी चला पाणी के दो तिन दिन बाद जब आपका पैर उसमें खेत में अच्छी तरह बैठना लगा चलने फिरने लाएक तो आप उसमें पर एक ताइम के टाइम तो समय क्या लें आप सबसे पहले तो आइनपी के ले लें आप उन्नीस निस निस यह दो किलो दो किलो लगबग एक कडमा आपका अच्छी तरह से काम कर देता उसके बाद में कौंटिस यह कौंटिस जो है यह एक से जंटा कंपनी का ग्रूथ कर मो यह बहुत अच्छा ग्रोध पर मोतर है यह आपकी गन्ने की लंबाई मोटाई कल्ले की संख्या उसके खाणा बनाने की कलोरोफिल की संख्या यह उसमें गन्ने में रोगों से लड़ने की समता का विकास करता है एक तरीके से आपके गन्यकुस जो आव सक्ची जोती हैं उसके बढ़वा लंबाई मोटाई के लिए सबीस में लगबग हैं इसमें और गैनिक कारबन 15-20% और अमीनो एसिड 2% और गैनिक नाइट रेट 0.7% फासफोर 0.5% पोटेसियम 6.5% काल्सियम 1% इसमें क्वांटिसम है सजेंटा के और इसमें इसके अलावा अमीनो एसिड होगा माइक्रो नूंट्रेंस भी है तो इसकी मातरा आपको कितनी रखनी है एक एक कड में आप अगर गन्यम अस्परे करें तो 600-700 ml और आप नोर्मल अस्परे कर रहे हैं तो आप किसी भी और फसल म और इसकी तो आपको 400-500 ग्राम अमल पड़काा इंप्लानेशनां मलगा सकते हैं मैं जरूर करें यह दूसरास्परे है आप अपने जरूर करें खली डूसरा सब्लास्थ हैं यह आप ती इतना सब्सक्राइब करना करें उसके साथ में गरूत परमोटर आप जरूर लगा मैं इस से गन्य में जबर्दस्त आपको वरद्धी देखने के मिलागी आपके गन्य का विकास तेजी से होगा और इस समय तापमान बढ़ा और तापमान धूप से आपके फसल को भी बचाने क करें गरूत परमोटर काम करते हैं तो भाई जिनकिसान भायों को वीडियो अच्छी लगे वीडियो से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं